नमस्कार, next9life देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड एक्टर sushant singh rajput की। सुशांत सिंह राजपूत के केस को ढाई साल से ज्यादा का वक्त हो गया है, या यूं कहें कि कुछ ही महीनों बाद तीन साल सुशांत के निधन को हो जाएंगे। अभी भी एक्टर के केस की जो गुत्थी है वो सुलझ नहीं पाई है। लगातार इस केस में कई चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं, लेकिन देखने को मिल रहा है कि एक्टर का जो केस है वो अभी तक किसी ऐसे मुकाम पर नहीं पहुंच पाया। लगातार सुशांत सिंह राजपूत के फैंस उनके लिए इंसाफ की मांग कर रहे हैं और इस बीच मशहूर डायरेक्टर anurag kashyap का एक हैरान करने वाला बयान सामने आया है। दरअसल आपको बता दें कि हाल ही में anurag kashyap ने एक इंटरव्यू के दौरान कुछ ऐसा कह दिया जिसके बाद हर कोई काफी ज्यादा शॉक्ड है। anurag kashyap ने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ मैंने जो किया उसके लिए मैं हमेशा खुद को गिल्टी मानता हूं। दरअसल उन्होंने बताया कि साल 2020 में सुशांत सिंह राजपूत ने अपने निधन से तकरीबन तीन हफ्ते पहले anurag kashyap को फोन, फोन कॉल किया था। उनसे बात करने की कोशिश सुशांत करना चाहते थे, लेकिन कुछ ऐसे रीजंस के चलते anurag kashyap ने उन्हें इग्नोर कर दिया और उनसे बात करने के लिए मना कर दिया। anurag kashyap ने इंटरव्यू में आगे बताया कि उस वक्त भले ही मैं काफी ज्यादा गुस्से में था या ईगो में था, लेकिन सुशांत के निधन की खबर जब मुझे मिली तो मैं बुरी तरह से टूट गया और मैं आज भी खुद को इस चीज के लिए गिल्टी फील करता हूँ, गिल्टी मानता हूँ कि अगर उस वक्त मैंने अपने गुस्से को एक तरफ रखकर सुशांत की बात सुन ली होती तो शायद वो आज हमारे बीच होते। इसके आगे anurag kashyap कहते हैं कि साल 2020 में सुशांत सिंह राजपूत और उनके बीच कुछ ऐसा हो गया था जिसकी वजह से दोनों एक दूसरे से काफी ज्यादा नाराज थे। anurag kashyap ने यह भी खुलासा किया कि आखिरकार दोनों के बीच गलतफहमियां क्यों हुई। उन्होंने कहा कि anurag kashyap ने सुशांत को एक फिल्म ऑफर की थी, लेकिन यशराज प्रोडक्शन की तरफ से भी उन्हें एक फिल्म ऑफर की गई थी और सुशांत ने anurag kashyap की फिल्म को यहाँ पर करने से इनकार कर दिया और यशराज की फिल्म साइन कर दी, जिसकी वजह से अनुराग सुशांत सिंह राजपूत से नाराज थे और इसी वजह से उन्होंने सुशांत का फोन नहीं उठाया। जिसके बाद अब anurag kashyap ने इस चीज को लेकर के खुलासा किया कि चाहे जो भी वजह थी, लेकिन अगर मैं उस दिन सुशांत का फोन उठा लेता तो शायद चीजें बदल सकती थी। बता दें कि anurag kashyap का ये बयान सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। इससे लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इस खास खबर पर इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।